हेलो एवरीवन, आज है थर्ड मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Hindustan Zinc के बारे में। देखिए, तीन सौ पंद्रह रुपये के आसपास Hindustan Zinc का शेयर ट्रेड कर रहा है। आज भी देखा जाए तो हल्की सी गिरावट देखने को मिली है। ये वो कंपनी है जिसने इस साल आपको तकरीबन चालीस रुपये जितना डिविडेंड पे किया है। बहुत दमदार कंपनी है, काफ़ी शानदार कंपनी है, बड़ा डिविडेंड पे आउट करने वाली कंपनी है। और Hindustan Zinc के जो प्रमोटर है वो वेदांता है और वेदांता भी भारी भरकम डिविडेंड पे करने के लिए भी कंपनी जानी जाती है। Hindustan Zinc में हाल फिलहाल में वेदांता बड़े गेम खेल रहा है, काफ़ी कुछ हो रहा है यहाँ पर, और जिसके बारे में इस वीडियो में हम बातचीत भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तीन सौ पंद्रह रुपये का शेयर है वेदांता सॉरी Hindustan Zinc का। एक बड़ी रफ्तार बनी थी यहाँ पर, वापस गिर गया, वापस अभी कंसोलिडेट कर रहा है। पिछले एक साल में अगर आप देखोगे तो जहां था वहीं पर आ गया, लेकिन एक साल के अंदर इसने डिविडेंड ज़्यादा पे किया है। सिर्फ जनवरी से लेकर अब तक ही ये चालीस रुपये के आसपास का डिविडेंड पे कर चुका है। तो काफ़ी बड़ा डिविडेंड पे करने वाली कंपनी है। देखो यहाँ पर जो पैसा बनेगा वो सिर्फ डिविडेंड के थ्रू बनेगा। हो सकता है कि अगर एक साल बाद भी आप इसको देखो तो शायद आपको ये तीन सौ की रेंज में देखने को मिले, लेकिन इस बीच ये आपको एक बड़ा डिविडेंड पे कर चुका होगा। तो डिविडेंड से पैसा बनेगा। और अभी हाल फिलहाल में Hindustan Zinc की अगर हम बात करें तो देखिए, वेदांता चाहता था कि वेदांता का जो इंटरनेशनल जिंक असेट्स हैं वो अपनी ही कंपनी Hindustan Zinc को बेच दे, ठीक है, क्योंकि वेदांता को पैसों की ज़रूरत भी थी और तकरीबन तीन बिलियन डॉलर की ये डील होनी थी, कैश डील होनी थी यहाँ पर, लेकिन सरकार ने ये डील होने नहीं दी। लेकिन अभी रिपोर्ट्स ये आ रही है कि Hindustan Zinc का जो प्रपोजल था to purchase international assets of Vedanta, अब वो क्लोज हो चुका है। मतलब अब वेदांता का जो इंटरनेशनल जिंक असेट्स है वो नहीं खरीदने वाला है Hindustan Zinc. अगेन ये जो भी है ये उड़ती उड़ती खबरें हैं। यहाँ पर अगर आप देखो तो Hindustan Zinc Limited proposal to buy zinc assets from billionaire Anil Agarwal control company Vedanta group for two point nine eight billion dollar in cash has close as mining company did not get shareholders approval. तो यहाँ पर ये again quoting to government sources, तो ये कोई कंफर्म नहीं है, ठीक है, ये सोर्सेस के द्वारा आ रही खबरें हैं, ये सच भी हो सकती है, बाद में झूठ भी हो सकती है, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता इसको लेकर। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो क्यों सरकार इंटरफियर कर रही है जबकि वेदांता यहाँ पर सबसे बड़े प्रमोटर है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो Hindustan Zinc which has divested, अगर हम बात करें तो पिछले टू डेकेड अगो वेदांता ने स्टेक खरीदा था। यहाँ पर Vedanta has around sixty four point nine two percent stake, लेकिन गवर्नमेंट भी twenty nine point fifty four percent का स्टेक होल्ड करती है। और यही वजह है कि इतनी बड़ी होल्डिंग होने की वजह से सरकार की सुननी पड़ती है।
The central has opposed the proposed cash deal before warned of the legal action. The cash deal was crucial as Vedanta Resources is looking into the option to reduce its debt burden. यहाँ पर देखो वेदांता जो है वो अपना डेट कम करना चाह रहा है और कुछ तो भैया ऐसे हैं जो इनको अभी हाल फिलहाल में ही चुकाने हैं, तो उसके लिए वेदांता पैसा इकट्ठा कर रहा है। तो वेदांता ने सबसे पहले पैसा कैसे इकट्ठा किया, तो Hindustan Zinc से भैया दो बार इसने डिविडेंड निकलवा लिया और जो डिविडेंड था वो कोई छोटा मोटा नहीं था। पहले जनवरी में तेरह रुपये का डिविडेंड निकलवाया, फिर छब्बीस रुपये का। कुल मिलाकर इन दोनों बार डिविडेंड से वेदांता को तकरीबन तकरीबन दस हज़ार करोड़ रुपए मिले हैं डिविडेंड से। और वेदांता ने खुद भी डिविडेंड अनाउंस किया जिससे और छः सात हज़ार करोड़ मिल गए। मतलब डिविडेंड से ही वेदांता ने जो जिंक से और ये Hindustan Zinc और वेदांता से कोई मिलाकर छब सोलह से सत्रह हज़ार करोड़ का पैसा निकाल लिया यहाँ पर। यहाँ पर अगर आप देख आप देखो, the mine ministry has urged Vedanta to explore other cashless method of acquisition of this assets. देखो सरकार कह रही है कि भैया कैश डील जो कर रहे हो ना उसके हम खिलाफ है। आप कोई कैशलेस मेथड कोई देखिए तलाशी अगर निकल आता है तो, और हालांकि वो मुश्किल है। और एक बड़ी बात यहाँ पर एक और भी है कि वेदांता ने Hindustan Zinc के और शेयर्स गिरवी रखे हैं। देखो वेदांता लिमिटेड के सारे के सारे शेयर्स तो गिरवी है ही, Hindustan Zinc में भी बहुत बड़ी क्वांटिटी पहले से गिरवी थी। अब और एडिशनल 1.91% का स्टेक Hindustan Zinc का वेदांता ने गिरवी रखा है और कुल मिलाकर अब वेदांता ने Hindustan Zinc का 94% होल्डिंग गिरवी रख चुका है ये। और ये बड़ी बात है, तकरीबन 8 करोड़ से भी ज़्यादा शेयर्स गिरवी रखे हैं वेदांता ने Hindustan Zinc के। और अब कुल अगर आप देखोगे तो 94.29% स्टेक जो है वेदांता का जो वो गिरवी है Hindustan Zinc में। और ये बड़ी बात है कि वेदांता भैया पैसा इकट्ठा कर रहा है और इसीलिए अब देखो यार लोन ही लिया होगा इस पैसों इसको गिरवी रख के लोन लिया होगा और जाहिर सी बात है उनको अगर लोन मिल भी चुका होगा। Hindustan Zinc अगर देखा जाए तो इसके वॉल्यूम्स पे अगर हम नज़र करें तो बहुत कम क्वांटिटी में ट्रेड हो रहा है, मुश्किल से साढ़े चार लाख के आसपास के वॉल्यूम यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, कोई बड़ी क्वांटिटी नहीं है। According to money control user 20% लोग कह रहे हैं कि बेचो और भाग जाओ, 60% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, 20% लोग कह रहे हैं होल्ड करो। कंपनी में अगर देखें तो डिविडेंड तो भारी भरकम पे कर ही रहा है। 2022 में भी इसने दो बार पे किया था इक्कीस रुपये, फिर पंद्रह रुपये पचास पैसे। इस बार तो जनवरी और मार्च में ही पे कर दिया, अभी एक बार और कर सकता है ये। और देखो ये मार्च का जो पे आउट हुआ है ना वो डेफिनेटली वो डेस्परेशन में हुआ क्योंकि वेदांता को पैसों की ज़रूरत थी और इसीलिए पे आउट हुआ है ये इतना बड़ा, ताकि वेदांता को बड़ा पैसा यहाँ से मिल जाए। यहाँ पर आप देखोगे तो रेवेन्यू हर साल बढ़े हैं।
अच्छा ग्राफ है ये, बाईस हज़ार से उनतीस फिर चौंतीस हज़ार करोड़, तो अच्छा ग्राफ है। Revenue year on year base पे बढ़े हैं, प्रॉफिट भी बढ़े हैं, आठ हज़ार से नौ हज़ार छः सौ करोड़ फिर दस हज़ार पाँच सौ करोड़, तो बढ़े हैं यहाँ पर प्रॉफिट भी। हाँ, जब तक बढ़ते रहेंगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिस दिन प्रॉफिट में गिरावट नजर आई तब हालत ख़राब हो जाएगी। यहाँ पर लास्ट क्वार्टर के जो रिजल्ट्स आए थे मार्च क्वार्टर में, इनके प्रॉफिट आठ सॉरी इनका जो रेवेन्यू था वो आठ हज़ार पाँच सौ करोड़ था। मेरे हिसाब से एवरेज है, ना ही उतना अच्छा ना ही उतना बुरा। सेम चीज़ प्रॉफिट को लेकर भी एवरेज थे, दो हज़ार पाँच सौ पचासी करोड़ के आसपास के प्रॉफिट थे, एवरेज थे, ना ही अच्छे ना ही बुरे। हालांकि डिक्रीज हो रहा था, एटलीस्ट संभला ज़रूर है ये। Hindustan Zinc के बारे में अगर हम बात करने जाए तो इसका जो पी रेशियो वो ट्वेल्व का है, सेक्टर पी थर्टीन का है। कोई अट्रैक्टिव नहीं कह सकते उतना ज़्यादा, लेकिन कम कह सकते हो आप इसको। सत्रह परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम देखें तो प्रमोटर के पास sixty four point ninety two, हालांकि यहाँ पर कौन है प्रमोटर, वेदांता ग्रुप है। अब पैटर्न चेंज होता नजर आएगा, यहाँ पर जो प्लेज है अब और ज़्यादा प्लेज देखने को मिलेगा, तकरीबन नाइन्टी फोर परसेंट तक का गिरवी हो चुका है इनका। Zero point zero six percent mutual fund के पास है, two point eighty nine percent domestic के पास है, zero point eighty percent F I S के पास है। रिटेल और अदर की मिलाकर thirty one point thirty three percent की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर one point fifty one percent की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। देखिए Hindustan Zinc डेफिनेटली अच्छी कंपनी है और मैं मान के चल रहा हूँ कि यहाँ पे आपको ना उतनी बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी ना ही गिरावट देखने को मिलेगी। जब भी शेयर में तेज़ी आएगी वेदांता बोलेगा चलो भैया डिविडेंड निकालो, और बड़ा डिविडेंड निकाल लेगा यहाँ से, सबको मिलेगा और शेयर प्राइस उस तरीके से एडजस्ट भी हो जाएगा यहाँ पर। लेकिन एक चीज़ है जो इसको पुश कर सकती है, वो ये है कि वेदांता चाहता है कि गवर्नमेंट जो है वो अपनी अपनी हिस्सेदारी को यहाँ पर कम करे। जो 29% का स्टेक सरकार लेकर बैठी है, सरकार ने भी बोला कि भैया हम तो कम करना चाहते थे, हम प्लान लेकर भी आए थे, हम अपना शेयर बेचने ही वाले थे, लेकिन आपने जिस तरीके से नेगेटिविटी फैलाना शुरू कर दिया कि अगर इन्होंने ये असेट्स नहीं खरीदा तो शेयर गिरता चला जाएगा, अगर ऐसा स्टेटमेंट आपने नहीं दिया होता तो बेहतर होता। और इसीलिए सरकार को जो प्राइस चाहिए था वो उनको मिल नहीं रहा है, तो इसीलिए उन्होंने अपना प्लान जो है वो पोस्टपोन कर दिया है। सरकार दोबारा से प्लान लेकर आएगी, अपनी होल्डिंग को यहाँ पर कम करेगी, लेकिन पहली चीज़ ये है कि शेयर प्राइस उनको अच्छा मिलना चाहिए और जब तक वो नहीं मिलेगा सरकार बेचेगी नहीं यहाँ पर। और शेयर प्राइस मुझे लगता है कि उसके लिए भी थोड़ा बहुत बाउंस बैक आना ज़रूरी है। और मुझे लगता है कि जिस दिन शेयर 350 360 पे गया, सरकार लेकर आ जाएगी यहाँ पर अपनी होल्डिंग को कम करने के लिए, बेचने के लिए सरकार आ जाएगी यहाँ पर। तो अभी मैं ये कहूँगा कि अगर है तो रखे रहो, इंतज़ार करो कि जब सरकार एग्जिट लेगी, जब गवर्नमेंट एग्जिट लेगी तब आपको भी एग्जिट लेना है। और दूसरी बात यहाँ पर यह भी है कि कंपनी अभी मुझे लगता है कि है तो रखे रहो, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, तीन सौ रुपये के नीचे जाए खरीदारी के मौके मुझे लगता है कि बनेंगे, क्योंकि देखो अभी ग्लोबल सिचुएशन थोड़ी बहुत अप्स एंड डाउन्स आएगी और ऐसे में बाजार पिछले कुछ दिनों से अच्छे मूव दिखा रहा है, गिर नहीं रहा है।
और अगर थोड़ा बहुत भी करेक्शन दिखाता है बाज़ार और शेयर में गिरावट आती है, आपको 280 से 300 की रेंज पे नज़र होनी चाहिए आपकी, वहाँ पर ख़रीदारी के मौके बनेंगे, लेकिन नज़रिया आपका लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। अगेन मैं कहूँगा तेज़ी जो आएगी, मतलब जो पैसा बनेगा वो डिविडेंड से बनेगा। शेयर प्राइस आपको एक साल बाद भी यहीं पे नज़र आ सकता है, इसका जो पैसा बनेगा वो डिविडेंड के थ्रू बनेगा। और जहाँ तक बात है वेदांता की, मैं ये कहूँगा कि वेदांता अभी तो देखो यार, यहाँ पर अगर सरकार एग्जिट ले भी लेती है तो वेदांता का एक अच्छा प्लान होगा इनके लिए, जो कि मेरे हिसाब से बेटर हो सकता है इनके लिए फ्यूचर में। लेकिन अभी इतना ही कहूँगा कि है तो रखे रहो, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, 300 के नीचे जाने का वेट करो, तब तक वेट एंड वॉच, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Hindustan Zinc के बारे में और वेदांता के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। वेदांता का शेयर भी देखा जाए तो 300 मतलब 280 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो एंड करूँगा वीडियो को। Thank you.